हेलो बच्चों, very good morning to all of you. तो आज हम करने वाले हैं क्लास सेवेंथ की इंग्लिश की वर्कशीट नंबर ट्वेंटी फाइव, जो कि है ट्वेंटी थ्री दिसंबर की वर्कशीट। तो यहाँ हम आज जो करने वाले हैं वो हम करने वाले हैं SYNONYMS, यानी कि पर्यायवाची शब्द। ये देखो, ये लिखा हुआ है सिनोनिम, ये होते हैं आपके पर्यायवाची। हिंदी में पढ़े होंगे ना आपने पर्यायवाची, वही इंग्लिश में आपके SYNONYMS होते हैं, यानी एक शब्द के एक से ज़्यादा मतलब या फिर एक से ज़्यादा मतलब वाले और शब्द, उन्हें पर्यायवाची कहते हैं। ठीक है, जैसे आग को अग्नि कहते हैं, जल को नीर कहते हैं, वैसे इंग्लिश में भी होता है। ठीक है, तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी worksheet. Look at the following pictures carefully and read out the words given against them. अब देखो यहाँ लिखा है हैप्पी, हैप्पी का मतलब होता है खुश। फिर यहाँ लिखा है ग्लैड, तो ग्लैड का मतलब भी होता है खुश। ठीक है, फिर लिखा है फियर, फियर का मतलब होता है डर, स्केयर का मतलब, इसका मतलब भी होता है डर। फिर है फैट, फैट यानी मोटा, देखो मोटा बच्चा है यहाँ पे। ओबेस, इसका मतलब भी यही होता है। ठीक है, फिर सैड मतलब होता है उदास हो जाना, और ग्लूमी का मतलब भी होता है उदास हो जाना। ठीक है, तो ये हमारे इंग्लिश के पर्यायवाची हैं जिनको हम कहते हैं साइनोनिम। ठीक है, ये देखो यहाँ लिखा हुआ है साइनोनिम। तो बी में आते हैं, हमें यहाँ पे इन चार वर्ड्स में दो वर्ड ऐसे हैं जिनके मीनिंग सेम है, तो हमें उनको पॉइंट आउट करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हमारा एंग्री यानी गुस्सा होना, डिलाइट यानी खुश होना, स्मूथ जस्ट स्मूथ होता है, जॉय यानी खुश होना, यानी कि ये वाला वर्ड और ये वाला वर्ड, इनका मीनिंग सेम है, यानी ये सिनोनिम है। ठीक है, फिर आता है बी, ब्रेव बहादुर, क्लेवर चालाक, बोल्ड भी बहादुर होता है। ठीक है, तो यानी ये वाला वर्ड और ये वाला वर्ड हमारा सेम है। डल का मतलब तो पता ही है आपको, इसको बोल्ड का उल्टा डल। फिर है सी, रिफ्यूज़ मना कर देना। ठीक है, फिर है हमारा यहाँ रिफ्यूज, जिसका मतलब होता है मना करना, एक्सेप्ट मतलब मान जाना, डील, डील का मतलब डील हो गई, डिनाई मतलब मना कर देना। तो यानी हमारा यहाँ रिफ्यूज़ और डिनाई ये सिनोनिम है क्योंकि इनका मतलब सेम है। फिर है हमारा डी, हॉप मतलब कूदना, टग मतलब खींचना, पुल मतलब भी खींचना, नैप मतलब सोना। तो यहाँ पे हमारा टग होता है खींचना और पुल का मतलब भी होता है खींचना। ठीक है, तो यानी ये दो हमारे सिनोनिम है। अब आते हैं नीचे, तो देखो डेफिनेशन भी लिखी हुई है। सिनोनिम अ वर्ड और phrase that means exactly और nearly the same as another word और phrase is called synonym. Synonym वो वर्ड होते हैं जिनका मतलब दूसरे वर्ड से बिल्कुल मिलता जुलता होता है। ठीक है, बिल्कुल सेम। Now note, a word can have more than one synonym. देखो आप एक वर्ड के एक से ज़्यादा सिनोनिम हो सकते हैं। Here is a list of some more synonyms. ठीक है।
गुड वेल, देखो दोनों का मतलब सेम होता है। कलेक्ट और गैदर सेम है, फास्ट और क्विक का मतलब सेम है, एंजॉयमेंट और फन, एंगर और ब्रॉथ, एंगर मतलब गुस्सा, ब्रॉथ का मतलब भी गुस्सा, क्लोज मतलब बंद करना, शट मतलब भी बंद करना, ठीक है। अब आते हैं सी के ऊपर हम, ठीक है, सी वाला करते हैं। तो वह हमारा सी वाला question, choose the synonym of underline words in the given sentences. One, Alka is an intelligent girl. Alka एक बहुत ही इंटेलिजेंट गर्ल है, तो हमें इंटेलिजेंट का सिनोनिम ढूंढना है, यानी इस वाले वर्ड का पर्यायवाची ढूंढना है। तो क्या वो ब्रिलियंट होगा, ब्रेव होगा, रिच होगा, फेमस होगा? तो वो होगा हमारा ब्रिलियंट, ठीक है। Now two, my mother gave me very beautiful dress. मेरी माँ ने मुझे बहुत ही खूबसूरत ड्रेस दी। अब हमें ब्यूटीफुल का पर्यायवाची यानी सिनोनिम ढूंढना है, तो क्या होगा? प्रिटी, ठीक है। Now three, Hema parents are rich. Hema के पेरेंट्स बहुत रिच हैं, अमीर हैं, तो रिच का सिनोनिम होगा वेल्दी, ठीक है। I will finish my assignment tomorrow. मैं अपना असाइनमेंट कल फिनिश कर लूँगा, तो फिनिश का यानी फिनिश का सिनोनिम क्या होगा? कंप्लीट, ठीक है। अब आते हैं डी पे। Fill the blanks appropriate letter to form synonym of the given words. अब यहाँ हमें इनकम्प्लीट वर्ड दिए हुए, हमें एक लेटर डाल के इन्हें कंप्लीट करना है, तो हम इन्हें कंप्लीट करेंगे, ठीक है। सबसे पहला है बिग, तो बिग का सिनोनिम होता है ह्यूज, तो यहाँ क्या आएगा? यू आएगा, ठीक है, ह्यूज। फिर है वैकेंट, वैकेंट मतलब होता है खाली, तो एम्प्टी का मतलब भी खाली होता है, तो यहाँ टी आएगा, ठीक है। फिर है इल, इल का इल मतलब होता है बीमार, तो सिक, सिक का मतलब भी होता है बीमार। फिर है हमारा क्विक, क्विक का होता है रैपिड, तेज, ठीक है। फूल, फूल तो पता ही है आपको, बेवकूफ़, तो उसका हो जाएगा idiot, I D I O T, idiot. Clean का हो जाएगा टाइडी। तो यहाँ हमारी वर्कशीट होती है कंप्लीट। और आपको कोरोना से बचना है तो छः फीट की दूरी बनाए रखें। That's all for today.